जय माता दी बंधुओं, कैसे हैं आप लोग? हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी अपने जीवन में चौगनी तरक्की करें और मस्त रहें। हमारे इस अनोखे वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मृत्यु के बाद शव को अकेला क्यों नहीं छोड़ा जाता है। अगर आपने हमारे इस चैनल deshi bhakti को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें, घंटी दबाएं और ऑल सेलेक्ट करें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जाएं और जय माता दी ज़रूर लिखें। जो जन्मा है वो मरेगा ही, चाहे वह मनुष्य हो, देव हो, पशु हो या पक्षी, सभी को मरना है। ग्रह और नक्षत्रों की भी आयु निर्धारित होती है और हमारे सूर्य की भी। इसे ही जन्म चक्र कहते हैं। जन्म मरण के इस चक्र में व्यक्ति अपने कर्मों और चित्त की दशा अनुसार नीचे की योनियों से ऊपर की योनियों में गति करता है और पुनः नीचे गिरने लगता है। ये कर्म तब तक चलता है जब तक कि मोक्ष नहीं मिल जाता है। कई बार स्थितियां बदल जाती हैं। अगर सूर्यास्त के बाद हुई है मृत्यु तो Hindu Dharm के अनुसार शव को जलाया नहीं जाता है। इस दौरान शव को रात भर घर में ही रखा जाता है और किसी न किसी को उसके पास रहना होता है। उसका दाह संस्कार अगले दिन किया जाता है। यदि रात में ही शव को अगर जला दिया जाए तो इससे व्यक्ति को अधोगति प्राप्त नहीं होती है और उसे मुक्ति नहीं मिलती है। ऐसी आत्मा असुर, दानव अथवा पिशाच की योनि में जन्म लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु पंचक काल में हुई है तो पंचक काल में शव को नहीं जलाया जाता है। जब तक पंचक काल समाप्त नहीं हो जाता है तब तक शव को घर में ही रखा जाता है और किसी न किसी को शव के पास रहना होता है। गरुड़ पुराण सहित कई धार्मिक ग्रंथों में उल्लेख है कि यदि पंचक में किसी की मृत्यु हो जाए तो उसके साथ उसी के कुल खानदान में पांच अन्य लोगों की मौत भी हो सकती है। इसी डर के कारण पंचक काल के खत्म होने का इंतजार किया जाता है। परंतु इसका समाधान भी है कि मृतक के सात आटे, बेसन या कुश से बने पांच पुतले अर्थी पर रखकर इन पांचों का भी शव की तरह पूर्ण विधि विधान से अंतिम संस्कार किया जाता है। ऐसा करने से पंचक दोष समाप्त हो जाया करता है। यदि कोई मर गया है परंतु उसका दाह संस्कार करने के लिए उसका पुत्र या पुत्री समीप नहीं होकर कहीं दूर हैं तो उनके आने का इंतजार किया जाता है। तब तक शव को घर में ही रखा जाता है और किसी न किसी को शव के पास रहना होता है। कहते हैं कि पुत्र या पुत्री के हाथों ही दाह संस्कार होने पर मृतक को शांति मिलती है, अन्यथा वह भटकता ही रह जाता है।
शव के अकेले नहीं छोड़ने के तीन मेन कारण हैं। पहला, शव को अकेला छोड़ दिया जाए तो उसके आसपास लाल चींटियां या अन्य कोई नरभक्षी रेंगेंगे वाला प्राणी या फिर पशु आकर शव को खा सकता है, इसलिए वहां कोई ना कोई व्यक्ति बैठकर शव की रखवाली करता है। दूसरा, रात में मृत शरीर को अकेला छोड़ दिया जाए तो आसपास भटक रही बुरी आत्माएं भी उसके शरीर में प्रवेश कर सकती हैं। इससे मृतक के साथ-साथ परिवार को भी संकट का सामना करना पड़ सकता है। तीसरा, शव को इसलिए भी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि मृतक की आत्मा वहीं पर रहती है। जब तक उसका शरीर जल नहीं जाता तब तक उसका उस शरीर से किसी न किसी रूप में जुड़ाव रहता ही है। साथ ही वह अपने परिजनों को भी देखता है। अकेला छोड़ दिया जाने से उसका मन और भी ज़्यादा दुखी हो जाता है। हालांकि अधिकतर लोग गहरी नींद में चले जाते हैं। बहुत ज़्यादा स्मृतिवान या फिर चेतनावान ही जान पाते हैं कि मैं मर चुका हूँ। इसके अन्य कारण भी हैं कि पहला, ये भी माना गया है कि यदि ज़्यादा समय हो जाए तो शव से निकलने वाली गंध के चलते कई तरह के बैक्टीरिया भी पनपने लगते हैं और मक्खियां भी भिनभिनाने लगती हैं। इसलिए वहाँ इस दौरान अगरबत्ती की सुगंध और दीपक भी जलाया जाता है। दूसरा, ये भी कहा जाता है कि शव को अकेले छोड़ने से कई लोग जो तांत्रिक कर्म करते हैं उनके कारण भी मृत आत्मा संकट में पड़ सकती है, इसलिए भी कोई ना कोई शव की रखवाली करता रहता है। तीसरा, शव के आसपास जगह को साफ सुथरा किया जाता है और धूप के साथ ही दीपक भी जलाया जाता है ताकि वहां दूर तक उजाला फैला रहे। इसका भी यह कारण है कि मृतक कहीं अधोगति में नहीं चला जाए, क्योंकि रात्रि के अंधकार में अधोगति वाले कटी पतंगे, रेंगने वाले जीव जंतु और निशाचर प्राणी ज्यादा सक्रिय रहते हैं। उस दौरान आत्मा यदि गहरी तंद्रा में है तो उसके अधोगति में जाने की संभावना भी बढ़ जाती है। पुराणों के अनुसार व्यक्ति की आत्मा प्रारंभ में अधोगति होकर पेड़ पौधे, कटी पतंगे, पशु पक्षी योनियों में विचरण कर ऊपर उठती जाती है और अंत में वह मनुष्य वर्ग में प्रवेश करती है। मनुष्य अपने प्रयासों से देव या दैत्य वर्ग में स्थान प्राप्त कर सकता है। वहां से पतन होने के बाद वह फिर से मनुष्य वर्ग में गिर जाता है। यदि आपने अपने कर्मों से मनुष्य की चेतना के स्तर से खुद को गिरा लिया है तो आप फिर से किसी पक्षी या पशु की योनि में चले जाएंगे। यह कर्म चलता रहता है, अर्थात व्यक्ति नीचे गिरता या कर्मों से ऊपर उठता चला जाता है। तो बंधुओं, ये कुछ कारण हैं जिनके वजह से मृत्यु के बाद शव को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल deshi bhakti को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें।
घंटी दबाएं और ऑल ज़रूर सिलेक्ट करें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जाएं, जय माता दी ज़रूर लिखें। जय माता दी। जय माता दी बंधुओं, कैसे हैं आप लोग? हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी अपने जीवन में चौगनी तरक्की करें और मस्त रहें। हमारे इस अनोखे वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मृत्यु के बाद शव को अकेला क्यों नहीं छोड़ा जाता है। अगर आपने हमारे इस चैनल deshi bhakti को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें, घंटी दबाएं और ऑल सेलेक्ट करें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जाएं और जय माता दी ज़रूर लिखें। जो जन्मा है वो मरेगा ही, चाहे वह मनुष्य हो, देव हो, पशु हो या पक्षी, सभी को मरना है। ग्रह और नक्षत्रों की भी आयु निर्धारित होती है और हमारे सूर्य की भी। इसे ही जन्म चक्र कहते हैं। जन्म मरण के इस चक्र में व्यक्ति अपने कर्मों और चित्त की दशा अनुसार नीचे की योनियों से ऊपर की योनियों में गति करता है।